Instagram account deactivate kaise kare? जी हाँ, Instagram पर New Update आ गया है तो आप अपना Instagram Account को deactivate कर सकते हैं बहुत आसानी से। बस आपको ये छोटा सा वीडियो को पूरा वॉच कर लेना है। तो आपको सबसे पहले चले जाना है अपने Instagram पर। तो हम अपना Instagram ओपन कर लेते हैं। तो जैसे आप ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर आपको प्रोफाइल का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपको सबसे ऊपर थ्री डॉट का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं Instagram पर ऑल सेटिंग चेंज हो गई है, यहाँ पर देख सकते हैं। तो आपको सबसे ऊपर चले जाना है, यहाँ पर आपको अकाउंट सेंटर का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। फिर यहाँ पर आपको पर्सनल डिटेल्स का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आपकी ईमेल आईडी शो हो जाएगी, फ़ोन नंबर शो हो जाएगा और डेट ऑफ बर्थ शो हो जाएगा। फिर आपको सबसे नीचे अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। फिर आपको डिलीट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपकी जितनी सारी आईडी होंगी तो सब शो हो जाएंगी। जी हाँ, जिस आईडी को आप डीएक्टिवेट करना चाहते हैं उस पर आप क्लिक कर देना है। तो हम क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे आप क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पर आपको डीएक्टिवेट अकाउंट का ऑप्शन आ जाएगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको कंटिन्यू कर देना है। तो हम कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे फिर आपको अपनी आईडी का यहाँ पर पासवर्ड डाल देना। अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है तो फॉरगेट पासवर्ड कर लेना। तो हम अपनी आईडी का पासवर्ड यहाँ पर डाल देते हैं। फिर आपको कंटिन्यू कर देना है। तो जैसे आप कंटिन्यू कर देंगे फिर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि कुछ इस तरह का ऑप्शन आ रहा है। तो Instagram ये बोला है कि आप अपनी आईडी को क्यों Deactivate करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको कोई भी एक रीज़न दे देना। तो हम टू मैनी एड्स का दे देते हैं। फिर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे फिर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर देख सकते हैं डीएक्टिवेट अकाउंट का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है, आपका अकाउंट डीएक्टिवेट हो जाएगा। जी हाँ, तो हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे आप क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका अकाउंट डीएक्टिवेट हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका अकाउंट डीएक्टिवेट हो गया है। तो आप समझ गए होंगे कि आपको क्या करना है, कैसे करना है। तो आपको ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। अगर कोई भी दिक्कत आती है तो हमें Instagram पर तुरंत मैसेज कर सकते हैं। जय हिंद, भारत, वंदे मातरम।